Hi guys, how are you all doing? Hope you are all doing good. This is my channel Biology Classes. Last video में मैंने डिस्कस किया था हरियाणा का उदय। इस वीडियो में डिस्कस करूंगी हरियाणा की भौगोलिक स्थिति। हरियाणा की भौगोलिक स्थिति, विस्तार और उसके साथ साथ मैं पड़ोसी राज्य भी डिस्कस करूंगी। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले देखिए, भारत का ये मैप है, इसमें हरियाणा की जो स्थिति है वो है ये जो रेड कलर में शो हो रहा है। इसके इधर पश्चिम में लगता है राजस्थान, इधर उत्तर में पंजाब और हिमाचल प्रदेश, इधर पूर्व में लगता है उत्तराखंड और यूपी, और यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली। तो यहाँ पर अब हम देख लेते हैं कि हरियाणा का जो मैप है वो किस तरह से है। इसमें मैं location भी बताऊंगी। तो सबसे पहले देखिए, सबसे उत्तर में जो ज़िला है वो है पंचकुला, और यहाँ पर जो सबसे उत्तरी पॉइंट है वो है शाहपुर। ये रहा शाहपुर, I think ये आपको याद रह जाएगा शाहपुर। फिर यहाँ पर अगर हम दक्षिण की तरफ जाते हैं तो दक्षिण में सबसे दक्षिणतम जो ज़िला है वो है नूह। तो नूह में जगह है दोहा। देखो नूह में भी दो लेटर आ रहे हैं और दोहा में भी दो लेटर, तो ये है दोहा। दोहा सबसे दक्षिणतम जगह है। अगर मैं बात करूं पश्चिम की, तो पश्चिम में है सिरसा। सिरसा में जगह है चौटाला। चौटाला जो सीएम भी रहे हैं हरियाणा के, वो सिरसा से ही थे। और सबसे पूर्वी राज्य है यमुनानगर, और यमुनानगर में जो जगह है सबसे पूर्वी जो बिंदु है वो है ताजेवाला। तो यहाँ से ताजेवाला याद रह जाएगा क्योंकि यमुना का पानी है वो काफ़ी ताज़ा है, ऐसे याद रखना है कि यमुना का पानी ताज़ा है, तो ताज़ा से ताज़े वाला। अब हम देखते हैं इसकी location. Location की अगर बात करें तो अगर उत्तर में देखें तो यहाँ है तीस डिग्री और पचपन मिनट। तो तीस डिग्री पचपन मिनट है, तीस हमें याद रखना है और पचपन याद रहेगा। देखो इधर यहाँ पर पंजाब राज्य है, तो पंजाब पंज यानी पाँच और पाँच, तो तीस डिग्री पचपन मिनट। अगर दक्षिण में यहाँ देखें, ये नॉर्थ है और यहाँ पर भी नॉर्थ लेंगे क्योंकि हम उत्तरी गोलार्ध में स्थित हैं, तो यहाँ पर है सत्ताईस डिग्री और उनतालीस मिनट। सत्ताईस डिग्री जो है, अब यहाँ पर देखो याद ऐसे करेंगे, यहाँ पर ये थ्री का क्यूब है, यहाँ पर थ्री है और इधर थ्री का स्क्वायर, तो थ्री और ये नाइन हो जाएगा और ये ट्वेंटी सेवन, तो सत्ताईस डिग्री और उनतालीस मिनट, ये है नॉर्थ। फिर इसकी बात करते हैं क्योंकि हम जो देशांतर रेखाएं होती हैं उसके ईस्ट में है, तो यहाँ ईस्ट होगा, तो इसमें ईस्ट में होगा। देखो इधर यहाँ पर ये वाली location देखें तो ये है चौहत्तर डिग्री और अट्ठाईस मिनट, ये आपको याद रखना है। और इधर यहाँ पर है ये वाला जो भाग है यहाँ सेवेंटी सेवन डिग्री यानी सतहत्तर डिग्री और छत्तीस मिनट। यहाँ पर ये याद रख लेंगे कि यूपी जो है, यूपी हमारे साथ में लगता हुआ प्रदेश है या राज्य है, तो हम सात सात हैं, तो सेवेंटी सेवन और थर्टी सिक्स वैसे याद रख लीजिएगा। इसके बाद मैं देखती हूँ कि क्षेत्रफल की बात करें तो हरियाणा का जो क्षेत्रफल है, अगर भारत के क्षेत्रफल की बात करूँ तो वो है बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। वहीं हरियाणा का है चौवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर और देश का एक पॉइंट तीन चार प्रतिशत घेरे हुए है और इक्कीसवां राज्य है। अगर जनसंख्या की दृष्टि से देखें तो भारत का अट्ठारहवां राज्य है और प्रतिशत है दो पॉइंट जीरो नौ प्रतिशत। ये विस्तार हम देख चुके हैं। अब मैं बात करती हूँ कि हरियाणा के कौन से ज़िले हैं वो कौन से राज्य से लगते हैं, और बहुत ही आसान ट्रिक बनाऊंगी। हो सकता है ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जाए, लेकिन श्योर है कि आप भूलेंगे नहीं कभी भी। तो स्टार्ट करती हूँ। देखिए इधर यहाँ पर राज्य है पंजाब। पंजाब पंजाब से सात राज्य लगते हैं। इधर एक राज्य है, इसको मैं थोड़ा सा मैप को थोड़ा साइड में कर लूँ। तो पंजाब, इधर पंजाब है, इधर राजस्थान और इधर यूपी। तो इन अगर राज्यों की मैं बात करूं तो इनसे सात सात जिले लगते हैं। कितने जिले लगते हैं? सात सात। तो अब हम सेवन जिले याद करेंगे कि कौन कौन से सात जिले हैं जिनकी सीमा पंजाब से लगती है। अब पंजाब का मैं संधि विच्छेद करने वाली हूँ और ये संधि विच्छेद एकदम सही संधि विच्छेद नहीं है, थोड़ा गलत ही है। इसको मैं लिख दूं अगर पंच प्लस आब, ये हो गया पंजाब। अब इसे याद कैसे करेंगे कि कौन कौन से जिले की सीमा लगती है? तो पंच से बनेगा पंचकूला, ये रहा पंचकूला। जैसे बनेगा जींद, ये रहा जींद। आ से बनेगा अंबाला, ये अंबाला हो गया। और बैसे, अब बैसे कोई जिला बन ही नहीं रहा है तो बैसे हम याद करेंगे बाद, यानी फतेहाबाद। अब बच गए हैं तीन जिले, चार जिले तो हो गए, पंचकूला, अंबाला, जींद और फतेहाबाद। अब देखो पंजाब में सरसों का साग बहुत फेमस है, सरसों का साग, मक्के दी रोटी है ना, सरसों का साग। तो सरसों यानी सिरसा, सरसों से क्या बनेगा? सिरसा। सरसों का साग, का, का से बनेगा, का से कैथल, यानी कि सिरसा और कैथल। अब पंजाब में सरसों के साग की बात की है तो पंजाब की कुड़ी की बात तो होगी, बनाएगा कौन वरना साग, है ना। तो पंजाब की कुड़ी, कुड़ी यानी कूसे बनेगा हमारा कुरुक्षेत्र। तो ये सात जिले हैं, पंचकूला, अंबाला, कुरुक्षेत्र, कैथल, जींद, फतेहाबाद और सिरसा, जिनकी सीमा लगती है पंजाब से। नेक्स्ट देखते हैं हम राजस्थान। अब राजस्थान बहुत ही रंगीला देश है, रंगीला राजस्थान जो बोलते हैं। अब रंगीले राजस्थान में इस कुड़ी को लेके आना है, यानी हम सफ़र, एक शब्द याद करेंगे, हम सफ़र। क्या ढूँढने जाना है राजस्थान में? हम सफ़र। है से बनेगा हिसार, मैं से बनेगा महेंद्रगढ़, सै से सिरसा, फै से बनेगा फतेहाबाद और रे से बनेगा रेवाड़ी। ये दो पाँच जिले हो गए। पाँच जिले कौन से कौन से हुए? हिसार, महेंद्रगढ़, सिरसा, फतेहाबाद और रेवाड़ी। अब दो जिले बसते हैं। तो देखो हम सफ़र को देखने गए तो उसका मुंह तो जरूर देखा होगा। क्या देखा होगा? मुंह देखा होगा। अब मुंह देखा है तो मुंह और नूह एक जैसी प्रोनाउंसिएशन है, मुंह और नूह, तो नूह की सीमा है वो भी राजस्थान से लगती है। अब मुंह से हम बोलते हैं, यानी मुंह से वाणी, क्या सुनी हमने उसकी? वाणी सुनी। अब वाणी और वानी यानी भिवानी, ये जिला हो गया भिवानी। तो यहाँ पे सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी और नूह, इन जिलों की सीमा लगती है राजस्थान से। चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट मैं बात कर रही हूँ यूपी की। अब यूपी में सभी को पता है कि यमुना नदी बहती है। तो एक बार क्या होता है, कुछ फ्रेंड्स होते हैं, वो बोलते हैं कि चलो फन करने चलते हैं। क्या करने चलते हैं? फन करने चलते हैं। अब वो फन करते यमुना के पास चले जाते हैं। अब यमुना में पानी होगा तो एक फ्रेंड दूसरे फ्रेंड को बोलता है मेरे नाल पानी पी, मेरे नाल यूं पानी पी। ये मैं लिख देती हूँ थोड़ा, एक मिनट। मेरे नाल पानी यूपी, यूपी यानी यूपी। अब यूपी से उत्तर प्रदेश भी बनता है। अब यहाँ पे हम जिले बनाएंगे इससे। मेरे नाल, नाल यानी करनाल, ये रहा करनाल। पानी पी यानी पानीपत। यूपी कैसे पीना है? यूं पीना है। यू मतलब अब यहाँ पे यूपी, यू और नू एक जैसे वर्ड हैं तो यहाँ से बन जाएगा यूपी, सॉरी नू, और पी मतलब पलवल। अब देखो चार जिले याद हो गए हैं। मेरे नाल पानी पी, नाल यानी करनाल, पानी यानी पानीपत, यू मतलब नू और पी मतलब पलवल। अब पानी कहाँ पी रहे हैं? यमुना नदी में, यानी यमुना नगर। पांच जिले याद हो गए हैं, अब बचे हैं दो जिले। तो यहाँ पर ये पानी वानी पी के फन करके वापस आ रहे होते हैं। तो अब थक गए होंगे, थक गए हैं तो ये किसकी फरियाद करते हैं? सोने की फरियाद करते हैं कि चलो भाई सोते हैं, थक गए हैं, सोने की फरियाद। अब सोने से यानी सोनीपत और फरियाद से फरीदाबाद। तो ये सात जिले हो गए हैं, यमुनानगर, करनाल, पानीपत, सोनीपत, फरीदाबाद, पलवल और नूह। तो ये थे यूपी के साथ लगने वाले ज़िले। अब देखते हैं हिमाचल प्रदेश के साथ। हिमाचल प्रदेश, अब हिमाचल, हिम यानी बर्फ, बर्फ की बात हो रही है। एक बार अंबा माता, अंबा, अंबा मतलब माता होती है ना अंबा, तो अंबा क्या करती है, पंच मारती है। कहाँ पंच मारती है? हिम में, यानी बर्फ में पंच मारती है। तो अंबा जब बर्फ में पंच मारेगी तो जो बर्फ है वो पिघल जाती है, पिघलेगी तो वो नदी बन जाएगी, और नदी कौन सी? यमुना। तो अंबा है तो अंबाला, पंच मारा यानी पंचकुला, और नदी बन गई यानी यमुना नगर। तो हिमाचल प्रदेश से तीन जिले लगते हैं, ठीक है। अब लास्ट बचता है उत्तराखंड। उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ पे देखो ये यमुना नगर वाला ये थोड़ा सा जो पार्ट है यहाँ से लगता है उत्तराखंड। तो उत्तराखंड लास्ट में खंड आता है, और कोई भी खंडित मूर्ति होती है तो खंडित मूर्ति को कहाँ बहाते हैं? पानी में। तो किसके पानी में बहाएंगे? यमुना नगर के पानी में। तो यमुना नगर की सीमा और किससे लगती है? उत्तराखंड से लगती है। अब मैं लास्ट में थोड़ी सी बात कर लेती हूँ कि अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो सिरसा सबसे बड़ा जिला है, और यमुनानगर जो जिला है एक ऐसा जिला है जिसकी सीमा तीन राज्यों से लगती है, यानी हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और यूपी। तो ये थे हरियाणा के कुछ जिले। इनमें से दो जिले और याद रखने हैं, वो दो जिले हैं, सॉरी तीन जिले, तीन जिले हैं रोहतक, चरखी दादरी और झज्जर, जिनकी सीमा किसी राज्य से नहीं लगती है। हालांकि जो झज्जर है उसकी केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से जरूर लगती है। दो जिले तो ऐसे हैं जिनकी ना तो किसी राज्य से लगती है और ना ही किसी केंद्र शासित प्रदेश से लगती है, और झज्जर एक ऐसा जिला है जिसकी केंद्र शासित प्रदेश के साथ सीमा लगती है। तो ये थे हरियाणा के कुछ जिले जिनकी सीमा दूसरे राज्यों से लगती है। और I think ये वीडियो आपको सही लगा होगा। एक बार देखने में हो सकता है याद ना हो, लेकिन आप दो तीन बार वीडियो देखेंगे तो ज़रूर याद हो जाएगा। अगर आपको याद हो जाता है, वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और अगर वीडियो अच्छा नहीं लगता है और आप डिसलाइक करते हैं तो रीज़न ज़रूर बताइएगा। और आप मुझे सजेशन भी दे सकते हैं कि आगे की वीडियो कौन से टॉपिक्स पर बनाने हैं। So people, thank you.